सो गाइस, अगर आप लोग Realme के फ़ोन यूज़ कर रहे हैं और अगर आप अपने फ़ोन में गूगल क्रोम को अपडेट कर रहे हो या फिर इंस्टॉल कर रहे हो, बट आपको अगर पेंडिंग का एरर शो करे तो कैसे आप लोग इसे फिक्स करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो सिंपल आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करना होगा, देन आपको क्लिक करना होगा ऐप्स पे। उसके बाद ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करें। यहाँ पे आपके जितने भी डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन होगी, कस्टम एप्लीकेशन होगी, सभी का सभी शो करेगी। अब आपको राइट साइड में टॉप पे आपको थ्री डॉट मिल रहा है, इस पे आप लोग क्लिक करेंगे। सो सिस्टम पे क्लिक करें, उसके बाद सर्च बार पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम सर्च करेंगे डाउनलोड मैनेजर। डाउनलोड मैनेजर पे क्लिक करेंगे, ऐप इन्फो पे आ गए हम। उसके बाद स्टोरेज यूज पे क्लिक करके सिंपल हम इसका एक बार डाटा क्लीन कर देंगे, ठीक है। उसके बाद बैक आते हैं। बैक आने के बाद आप लोग को फिर से सर्च करना होगा और यहाँ पे आपको सर्च करना होगा गूगल प्ले सर्विसेज और गूगल प्ले स्टोर, ठीक है। आप लोग अगर प्ले ही सर्च करेंगे तो ये आपको सर्चिंग में देखने को मिल जाएंगे। तो सिंपल आपको इन पे क्लिक करना है। उसके बाद इनके भी आपको स्टोरेज पे क्लिक करना है और सिंपल आपको इनका भी डाटा क्लीन करना है और क्लियर कैचे करना है। Download manager, Google Play services और गूगल प्ले स्टोर, इन तीनों का ही आपको डाटा क्लीन करना होगा। देन अब आप लोग अपने फ़ोन में गूगल क्रोम को इंस्टॉल या फिर अपडेट कर सकते बिना किसी एरर के। सो आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.